जय हिंद साथियों, welcome to Paramount Royal Academy. जैसा कि आप वीडियो की मेन हेडिंग में देख पा रहे होंगे, योग्यता पूरी नहीं, पुलिस कांस्टेबल के अठारह पद खाली। जी हाँ, ये बिल्कुल सही न्यूज़ है। एक ऐसी पुलिस की भर्ती जिसमें हजारों अभ्यर्थियों ने आवेदन किया हो, हजारों अभ्यर्थियों ने Documentation में भाग लिया हो, उसके बाद भी अठारह पद खाली रह जाए। टोटल वैकेंसी 102 है, चौरासी पद ही भरे गए, तो ये तो सोचने वाला विषय है। तो इस वीडियो में हम जानेंगे कि आखिर ऐसा क्यों हुआ है और जितने भी मेरे भाई जो Documentation की तैयारी कर रहे हैं, अपने डॉक्यूमेंट बना रहे हैं या फर्दर Documentation में पार्टिसिपेट करने वाले हैं, फर्दर किसी भी ज़िले से संबंध रखते हैं, उनके लिए वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो वीडियो में हम जानेंगे कि ये कहाँ की बात है और किस वजह से ये पद खाली रहे हैं, साथ ही साथ वेटिंग लिस्ट का क्या क्राइटेरिया उसके बारे में भी हम जानेंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो देखिए दोस्तों, ये जो न्यूज़ है ये ऊना ज़िले का है। ऊना जिले की अगर हम बात करें तो 102 पदों के लिए जो है तेरह हज़ार आठ सौ चौदह आवेदनकर्ता थे। पाँच हज़ार नौ सौ पचहत्तर उम्मीदवारों ने शारीरिक जो है दक्षता पास की, उसके बाद रिटन टेस्ट में पार्टिसिपेट किया और यहाँ पर सोलह सौ जो पाँच कैंडिडेट थे आप देख सकते हैं जो पास घोषित किए गए थे और उन्होंने रिटन परीक्षा में भाग लिया था। अभी जब Documentation हुई तो जितने भी, वैसे तो तीन गुना अभ्यर्थी बुलाए जाते थे आज तक, लेकिन इस बार जो है जितने भी पास अभ्यर्थी थे, यानी कि जो सोलह सौ पाँच कैंडिडेट थे, उन सबको Documentation के लिए बुलाया गया। लेकिन ये सोचने की बात है, सोलह सौ पाँच Documentation हुई, उनमें से केवल चौरासी उम्मीदवार मिले, बाकी अठारह पोस्टें खाली चली गई। आखिर ये कैसे पॉसिबल हुआ होगा? साथ ही साथ यहाँ पर अगर आप देखें तो किस वजह से खाली किया गया है, किस वजह से ये पोस्टें खाली रही है, उसके बारे में भी हम देखें तो अठारह पद जो है प्रमाण पत्रों संबंधी योग्यता पूरी न होने से खाली रह गए हैं। यानी कि जो Documentation की जो शर्त रखी गई थी उसको ये उम्मीदवार पूरी नहीं कर पाए, जिस वजह से जो है ये पोस्टें खाली चली गई। और यहाँ पर अगर हम देखें कैटेगरी वाइज तो मेल्स की अगर हम बात करें तो मेल्स के इकहत्तर में से केवल अट्ठावन वैकेंसी भरी गई है, फीमेल की चौबीस में से बीस वैकेंसी भरी गई है, चालक के सात पदों में से छः पद भरे गए हैं, यानी कि एक खाली रह गया है, और एक भूतपूर्व सैनिक का एक्स सर्विसमैन का जो अवार्ड ऑफ एक्स सर्विसमैन का जो पद है वो खाली चला गया है। टोटल मिला के एटी फोर जो है यहाँ पर जो वैकेंसीज हैं वो भरी गई है और अट्ठारह पद खाली रह गए हैं। साथ ही साथ यदि यहाँ पर हम वेटिंग लिस्ट की बात करें तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि जारी परिणाम के अलावा हर वर्ग से योग्यता पूरी करने वाले दस उम्मीदवारों को प्रतीक्षा सूची में रखा गया है, यानी कि टेन कैंडिडेट्स को हर कैटेगरी से जो है वेटिंग लिस्ट में रखा गया है। यदि कोई युवा निर्धारित समय अवधि के दौरान पदभार ग्रहण नहीं करता है, यानी कि ज्वाइनिंग नहीं करता है, तो उनकी जगह जो हमारे वेटिंग लिस्ट में जो कैंडिडेट्स हैं उनको मौका यहाँ पर दिया जाएगा। साथियों, यहाँ पर मेरा आप लोगों से एक सवाल है, उम्मीद करता हूँ कि इस सवाल का जवाब आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर दोगे और मेरा जो डाउट है उसको आप क्लियर करोगे। यहाँ पर जो दस कैंडिडेट वेटिंग लिस्ट में रखे गए हैं, यानी कि कोई अगर ज्वाइन नहीं करता है तो उनका सिलेक्शन होगा। इसका मतलब ये हुआ कि अगर वो सिलेक्शन के कैपेबल है तो Documentation की जो शर्त है उसको वो फुलफिल करते हैं, तभी तो आप उनको उनकी जगह रख पाओगे। तो अभी आप यहाँ पर 18 पोस्टें वेकेंट छोड़ रहे हैं, क्यों ना आप उन 18 पर इन 10 का चयन कर लेते और वेटिंग लिस्ट में जो इनके आगे वाले थे उनको रख लेते। तो यदि आपके पास इसका सही उत्तर है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर दें। जिलों की Documentation की तैयारी कर रहे हैं तो उन्हीं से मैं यही आग्रह करूंगा, रिक्वेस्ट करूंगा कि अपने डॉक्यूमेंट अच्छे से तैयार करें ताकि आपको ऐसी परिस्थितियों का सामना ना करना पड़े, Documentation की वजह से आपको बाहर ना होना पड़े। फिलहाल की इस, इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।